हाय फ्रेंड्स, Food Gully में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे egg Balls. उसके लिए करना क्या है, हमें एक बाउल में लेना है वन टेबलस्पून मैदा और दो टेबलस्पून पानी। इसे अच्छे से मिलाएंगे ताकि कोई लम्स ना रहे। उसके बाद मैंने दो टेबलस्पून फिर से पानी ऐड किया है। ये देख सकते हैं, हमें अंडे का घोल बना, मतलब मैदे का घोल बनाना है। अब एक पैन लेंगे। पैन में मैंने वन टीस्पून डाला है ऑयल और एक कुटी हुई हरी मिर्च। आप चाहे तो बारीक बारीक कट करके डाल सकते हैं। और वन टीस्पून मैंने डाला है अदरक और लहसुन कुटी हुई। आप चाहे तो यहाँ पे पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन कुटे हुए जो अदरक लहसुन का जो टेस्ट होता है बहुत अच्छा आता है। अब इसे थोड़ी देर के लिए हमें फ्राई करना है। जैसे हम इस ये थोड़ा फ्राई हो जाए उसमें हम ऐड करेंगे बॉईल किया हुआ आलू। मैंने दो बड़े साइज़ के आलू को दो सीटी आने दिया था प्रेशर कुकर में, बॉईल हो चुका था, छिलका उतार के बस उसे मैश कर लेना और इसमें डाल देना है। इसे अच्छे से हम मिलाएंगे कुछ देर तक। ऐसे मैश करते हुए अपने चम्मच को अच्छे से जब मिल जाए हमारा आलू अदरक और लहसुन और हरी मिर्च में, तो हम इसे साइड में रख देंगे। हमारा फ्लेम जो है वो लो है, यकीन मानिए आपका जो आलू है वो जलने वाला नहीं है। आप इसे साइड कर दें। और वन टेबलस्पून मैंने फिर से इसे साइड में ऑयल डाला है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर, हाफ टी स्पून भुना हुआ जीरा, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। और उसके बाद चटपटा सा टेस्ट आने के लिए मैंने डाला है यहाँ पे हाफ टी स्पून चाट मसाला पाउडर। बहुत ही चटपटा सा आपका ये जो आलू का मिक्सचर है वो बनने वाला है। इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये पता नहीं क्यों बार बार छोटी वाली चम्मच मेरे हाथों में आ जा रही है। आप बड़े चम्मच को लेकर इसे अच्छे से मिलाएं ताकि जो सारे मसाले हैं हमारे सूखे मसाले थे जो, वो अच्छे से हमारे आलू में कोट हो जाए। ये देखिए, इसे मैश करते करते आपको लो फ्लेम पे ऐसे भून लेना आलू को। अब हम इसमें ऐड करेंगे, एक मिनट तक आप भूनने के बाद इसमें ऐड करना आप नमक। नमक मैंने हाफ टी स्पून डाला है यहाँ पे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश हरे धनिया के पत्ते।
और इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। बस बहुत ही simple, बहुत ही easy रेसिपी है हमारी और बहुत ही जल्दी से बन जाने वाली और बहुत ही डिलीशियस। आप रमज़ान में इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको, घर वाले आपके बहुत पसंद करेंगे। हमारा आलू जो है वो ठंडा हो चुका है, देख सकते हैं प्लेट में है। एक प्लेट में मैंने ब्रेड क्रम लिया है और मैदे का जो मैंने घोल बनाया था उसमें डाला है हाफ टी स्पून नमक और हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें। उससे टेस्ट हमारा बहुत अच्छा आता है, आप ये ज़रूर करें और इसे अच्छे से मिला लेना है। और दो अंडे को मैंने बॉईल कर लिया था। बॉईल करके एक अंडे से मैंने पहले आधा भाग किया, उसके बाद उसे मतलब एक अंडे में आठ भाग करना है हमें, ठीक है। छोटे छोटे बॉल्स बनाना है हमें। ये देखिए हम रख लेंगे इसमें आलू को हाथों में फैला के, बीच में आपको अंडे को रख लेना है और उसके बाद थोड़ा आलू लेकर उसके बाद ऊपर में चिपका लेना है और फिर हाथों की मदद से ऐसे सर्कल में आपको बना लेना है। ये देखिए ये हमारा बन गया ना बॉल। ये देखिए छोटू सा बॉल हमारा बन गया। अब मैं आपको एक और बना के दिखा रही हूँ। फिर से वही, अगर आलू आपके हाथ में चिपके तो अपने हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लें, इससे क्या होगा हमारे हाथों में आलू चिपकेंगे नहीं। ये देखिए आलू को हाथों में फैलाया ऐसे, बीच में अंडा रखे अपना जो आपने बॉल करके रखा हुआ है, और बस ऐसे गोला बना लेना है आपको। ऐसे करके आप सारे अपने जो बॉल्स है वो बना लें। अब देखिए ये मेरा फेवरेट पार्ट है। ये जितने मैंने बॉल बना के रखे थे इसे डिप करना है मैदे के घोल में और फिर ब्रेड क्रम्स में। ये देखिए, और ऐसे कोट करने के बाद ये देखिए आपका ये एक बॉल जो है वो तैयार है। फिर ऐसे करके हम सारा ऐसे डिप करेंगे। डिप करने के बाद ब्रेड क्रम्स में। ये करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। आपको कैसा लगता है आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दें। ऐसे ऐसे करके हम सारे बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए नारियल का लड्डू लग रहा है ना। खैर हम बना रहे हैं यहाँ पे अंडे अंडे का बॉल यानी egg Balls. अब मैंने एक पैन में तेल पहले से चढ़ा रखा था। जैसे आपका तेल अच्छा खासा गर्म हो जाए उसमें एक एक करके अपने बॉल्स को, जो अंडे का बॉल्स बना के रखा है हमने, डाल देना है।
ये देखिए एक एक करके अच्छे से डालें, बहुत ही एहतियात से डालें। डालने के बाद कुछ देर तक, यानी कि एक मिनट तक आप एक तरफ स्लो लो फ्लेम पे आपको पकने देना है, एक तरफ से लो टू मीडियम फ्लेम पे, सॉरी, पकने देना है। उसके बाद जैसे ही आपका एक तरफ से ब्राउन हो जाए, लाइट ब्राउन कलर का, उसके बाद आपको पलट देना है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त सा हमारा लग रहा है। आप इसे रमज़ान में बहुत ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही यमी सा लगने वाला है, बहुत ही अच्छे, बहुत ही शानदार हमारा ये रेसिपी है और बहुत ही कम समय में बनने वाला है। आपके घर वालों को बहुत पसंद आएगा। आप इसे रमज़ान में बनाएं और रमज़ान के मज़े लें, वो भी egg Balls के साथ। होप आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। Thank you.